प्रोफेसर आदित्य अगरवाल हट्ली वेलकम सी टू माय यूटूब चैनल आपको याद होगा हमें एक नुमेरिकल कर रहे ते हैं इस नुमेरिकल के और चार पर्ट बना चुके आज फिफ्ट पर्ट करेंगे और फिफ्ट पर्ट में हमको क्या करना है यह जो हमने पिछली में बार और डिफ्ट की छत भरी इस ऐसी की चटमh करना होगा या फिर है कि आप अब पिर पतैनल्स कर सकते बहुत सारे घरों में इसा देखा गया है कि छत के ऊपर लोग जादा पर प्रिफर हमें नेज्ट मिल झाती और दिख्ती भी सुन्दर है अगर आप tiles लगाना चाहते है तो आप उसमें tiles की cost add करेंगे बट अगर आप lime concreting या cement concreting करना चाहते है तो आप cement concreting करेंगे तो अभी हम estimation में cement concreting करेंगे फिर इसके साथ अगर आप लोग alternatives को चाहेंगे तो हमें tiles के लिए एक छोटा सा video create कर लेंगे है तो अभी हमारे पास next 9 नंबर का point आएगा 10 सेंटीमेटर को कि लाइंग कोंक्रीट कि लाइंग सिमेंट कॉंक्रीट वर्क एट रूफ अब इसमें हमारे पास फिर से 2 category है कौन सी एक room की room की रूफ अलगे और एक वेरंडा की रूफ अलगे तो सबसे पहले room फिर उसके बाद वेरंडा ठीक है room पूरा overall a की number ले लेते वेरंडा overall a की number ले लेते ठीक है अब इसकी length अब आप जो finishing करोगे वो finishing कहां पर करोगे जितना जितना span आपको दिख रहा है मतलब boundary wall के बाद जितना जितना span बच रहा है उतना तो अगर हम इसका room का एक plan बनाए तो यह plan है मेरे room का जिसमें यहां पर यह जो wall है मेरी यह 20 की है और यहां पर यह जो wall है यह 20 की है यह हमने parapet wall बनाई थी last time जब हमने first class brick का superstructure करा था ठीक है यह वाला 10 cm एक अलग से margin है यह वाला 10 cm अलगे क्यों क्योंकि हमारी wall कितनी है 30 मतलब 0.3 प्लस यह वाला room क्यातना है 4 ठीक है प्लस 10 cm यहां से बच रहा है क्यों क्योंकि नीचे 30 की थी चट पर 20 की है तो 10 cm यहां से margin बच रहा है और 10 cm इस side से बच रहा है मतलब हम इसको बोलेंगे clear area clear span या फिर clear length अंदर से अंदर का distance मतलब एक wall से लेकि दूसरे wall का distance हमने लिया है length फिर से बताते एक बार 4.5 प्लस 0.3 प्लस 4 प्लस यह 20 कौन सा है 10 cm यहां से बच आता 10 cm यहां से बच आता क्यों क्योंकि नीचे wall 30 की थी उपर जाके 20 की हो गई तो यह कितना आ रहा है 8.5 8.89 तो यह distance कितना आ गया 9 meter ठीक है अब इदर height यह 5 है ठीक है 10 cm यह उपर से बच रहा है क्यों क्योंकि wall 20 की हो गई उपर भी छट पे wall 20 की हो गई तो 10 यहां से 10 यहां से तो 5 प्लस 10 प्लस 10 तो यह भी कितना आ गया 5.2 है समझ में कितना आ गया 5.2 अब मुझे बताइए इसकी height होगी कुछ इसकी कुछ height होगी या नहीं होगी इसकी कुछ भी height नहीं होगी ठीक है यह 5.2 गलती से इदर आ गया यह 5.2 इदर आएगा ब्रेट ते उसकी ठीक है अब next आते वेरंडा यह वेरंडा भी उसी size का है क् प्लॉट जितना नीचे जा रहा है उत्तर नहीं उपर है यहां पर वाज ओर्डी 20 की है तो हमको कुछ भी कर्रेक्शन करने की जवरत नहीं है आप चाहिए तो देख सकते 4.5.3 4 10 इदर से 10 इदर से तो यह वापस कितना आ गया यह आ गया 9.0 ठीक है अब यह वाला span 2.5 तो यह डिस्टेंस कितना आ गया 2.5 आया समझ में इसको थोड़ा सा रब कर देते हैं चलिए एक पॉइंट और लिख लेते हैं तो दोनों को एक साथ स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट आएगा हमार पास 10th पॉइंट विच इस नोन एस 3 सेंटीमेटर इंसुलेशन लेयर ओवर रूफ आप क्या कर रहे हो एक 3 सेंटीमेटर की लेयर बिचा रहे हो आप डियागराम में देख सकते हो जब हमने हाई टीटी है 3 सेंटीमेटर को भी प्लस कर रहा था 3 सेंटीमेटर इदर भी है 3 सेंटीमेटर इदर भी है तो हमको क्या करना है 3 सेंटीमेटर की लेयर बिच्छानी है यह लेयर कहां बिच्छाएंगे सेम इसी के उपर क्यों ताकि धूब की केड़नों के कारण नीचे गर्माट नहां सके मतलब हम क्या कर रहें इंसुलेशन प्रोवाइट कर रहें तो इंसुलेशन कहां कहां पर फिर से एक रूम पर और एक वेरंडा पर रूम और लेलेंगे वेरंडा और लेलेंगे जितना ये था डैंचंस सारे डैंचंस इतनई रहेंगे बस इसकी हइट किती हो जाएगी 3 संटी मेटर इसकी हैट किती तैन जब भी हमने यहांरा पर डिफाइं नहीं कर आ क्योंकि हमने पहले ही बोल दिया कि 10 cm तक हमको करना है यहां पर 3 cm तक हमको करना है तो इसके dimensions भी सेम ही रहेंगे 9.05.2 फिर से 9.05.2 एंड 2.5 तो यहां से हम इसकी total quantity निकाल सकते हैं कि हम आर पर इसकी quantity कितनी आ रही है एक सेकर हम इसको चेक कर लेते quantity कितनी आ रही है यहां पर आ रहा है 9 x 5.2 यहां रहा है 46.8 9 x 2.5 यहां रहा है 22.5 तो प्लस 46.8 यहां रहा है 69.3 मिटर स्क्वार क्यों क्योंकि यहां पर height हमने define नहीं करिये फिर से यह वाली quantity भी सेम ही आएगी कितनी आएगी 69.3 मिटर स्क्वार आया समझ में 9.10 पॉइंट अब next आता है हमारा चोखट मतलब यह जो दर्वाजा लगाया यह जो विंडो लगाई अब क्या करेंगे हम इनकी चोखटे calculate करेंगे कि हमको कितनी चोखट लगेगी अब आप यहां पर अलग-अलग type की woods देख सकते जैसे साल वूड हो गई आपके पास बहुत सार लग टीक वूड हो गई तो आपको इसी भी type की woods देख सकते अब हमारा काम क्या है हमारा काम ही है कि हमको quantity निकालना है तो quantity हम निकालते wood आप कोई किसी भी सिलेट कर सकते जो भी wood आप सिलेट करेंगे उसका rate उस हिसाब से लगेगा ठीक है अब हमारा पास next आता है 11th point विची जोनेस साल वूड रिक्वायर्ड फॉर चोखट at कहां कहां पर लगेगी सबसे पहले at door and at window एक door पर लगेगी और एक window पर अब इसको थोड़ा सा practically समझते जैसे अगर ये मेरा एक दरवाजा है ये मेरा एक door है थोड़ा सा जादा हो बड़ा हो गया ये door है तो door डोर पर चोखट कहां कहां पर आती है एक चोखट यहां पर आएगी और एक चोखट यहां पर आएगी पर एक चोखट यहां पर आइगी मतलब दो vertical में गी और एक horizontal में गी क्या डोर के नीचे चोखट लगाते हैं नहीं क्योंकि हमने यहाँ पर और डॉर सिल लगा दिये आपको याद होगा जब हमने एक डीपीसी वाला ताउपिक पड़ा था क्योंकि हमको यहाँ पर लागानी नहीं पड़ेगी आए समझ में दोर कितने हमार पास नंबर में विंडो कितनी हमार पास 1234 कितनी विंडो जे फॉर अब दोर की लेंथ निकालना है दोर की लेंथ कैसे निकालेंगे यह जो डोर है इसका क्या साइज है 1.2 मिटर और इसकी 2.1 यह कितना है 2.1 और इसके विट किती है 1.2 अब एक चीज आपको यह समझना है कि यह जो 2.1 मिटर है तो यह थोड़ा सा जमीन के अंदर भी जाएगा एकदम जैसे यह ग्राउंड सर्फेस है तो ग्राउंड सर्फेस पर चोकट खड़ी नहीं रहती थोड़ी सी अंदर जाती है तो हम क्या करेंगे यहांपे 5 cm इंसर्ट करेंगे कहां पर जमीन के अंदर 5 cm एक मतलब बहुत मामुली सा तो यह कितना हो गया 2.15 हो गया यह भी 2.15 हो गया और ये तो 1.2 ही रहेगा तो यहां से हमारा दोर का साइज हलका सा चींज हो रहा है कितना हो रहा है 4.3 5.5 आया समझ में फिर से 2.15 कैसा है या 5 सेंटिमिटर हमने थोड़ा सा दोर को जमींके अंदर से लिए इतना इतना ही हाँ पर ठीक है नेक्स्ट विंडो विंडो का साइज तो हमको ओर्डेडी गीवन है कितना है 1 मिटर है और इसकी विट किती है 1.5 मिटर तो यहां पर यह क्या हो जाएगा यहां डोर होरिजोंटल आ गया वर्टी का ला गया विंडो 1 मिटर हैसी 1.5 मिटर हैसी होगा ठीक है विट्थ डोर की विट्थ जनरली जो रहती है वह 12 सेंटीमिटर रहती है और विंडो की जो चोकट रहती हो जनरली 10 सेंटीमिटर के आसपास की रहती है ठीक है अब इनकी ठीकनेस जो पैनलिंग रहती है उसकी जो ठीकनेस रहती हो जनरली 8 से 10 सेंटीमिटर के आसपास लेती है तो अभी हम क्या करते एक standard 8 cm follow कर लेते हैं यह आप इसको vary कर सकते हैं जो भी आप अपने design को लेंगे उसके साब से अभी मैंने random values लिए क्यों क्योंकि मैं को पता है कि standard 8 cm तक है अपन उसकी height लेते हैं ठीक है तो यहां से हमार पास इसकी calculation आ जाएगी कि हमको यहां पर यह total quantity कितनी लगेगी अब इसके बाद पहले इसकी quantity निकाल लेते हैं 2 into 5.5 into 0.12 into 0.08 यहां रहा है 0.11 16 into 0.1 into 0.08 0.13 तो यहां से कितना रहा है 0.24 चीक है I hope these points are clear to all of you okay next last topic हमारा इसमें आता है which is known as 12th point 12th point इसमें आता है हमार पास mild iron bars at window and fastners at doors थोड़ा सा और रब कर लेते नीचे का भी चीक है अब क्या करना है हमको fasteners लगाना है fasteners मतलब हमको क्या करना है hold fasteners जिसको हम इंदी में बोलते कबजे कबजे लगाना है ताकि हमारा दर्वाजा उस पर बाई कर सके हमारा दर्वाजा उस पर टिक सके अगर आपका कुछ दर्वाजा इस टाइप का है मतलब आपका दो पैनल डोर है एक डोर यह रहा एक डोर यह रहा एक यहां पर है मतलब दर्वाजा ऐसे खुलेगा कैसे खुलेगा ऐसे खुलने पर मतलब आपकी दो पैनल है तो एक कबजे आप यहां लगाओ एक यहां लगाओ एक यहां लगाओ एक लगाओ टोटल एक डोर में कितने लगा सकते हो जिससे दरवाजा आपका कभी भी बैंड नहीं होगा अभी हम यहां पर त्री कपजे लेते या फिर आप हो सकता है सिंगल पैनल डूर भी दे दे जैसे अगर डूर छोटा है तो सिंगल पैनल दे तो इस दरवाजे में कितने लगेंगे एक दो तीन अभी क्या कर फासन फॉर विंडो किसके लिए लगेगा फिर विंडो के लिए अब विंडो यह एसी है हमारी तो एक विंडो में कितने लगेगा एक एक यह एक मतलब वहांपे सिल चार से हमारा काम हो जाएगा ऑब हमारे दो डोर है, एक डोर में कितने लग रहे, 6 into 6, तो टोटल कितनी quantity आ गई, 12, मतलब कितने फासनर लगे, 12, टोटल कितनी विंडो है, 4, एक विंडो में कितने लग रहे, एक इदर, एक इदर, एक इदर, एक इदर, एक इदर, चार, तो यहां से कितना आ गया, 24, तो टोटल हमको कितने लग रहे हैं 36 नमबर अब ऐसा जनरली देखा जाता है कि एक फासना जो रहता है वह approximately 1 kg के आसपास रहता है आप चाहे तो heavy भी आला भी ले सकते हैं आप चाहे तो low quality भी ले सकते हैं तो weight difference हो सकता है तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि इसका जो approximate वजन आ रहा है वह आ रहा है 36 kg के असपास आया समझ में अब इसके बात क्या है आपको क्या करना है आपने window के उपर एक जाली लगानी है भार जनरली लगाते हैं लोहे की जाली आपने देखी होगी जैसे अगर यह आपकी window है तो यहाँ पर ऐसी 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 लोहे की grill लगती है जिसे समझ जाली कहते है तो अब आपको क्या करना है यहाँ पर 16 mm reinforcement के साथ 16 mm reinforced grill for windows at the rate 10 cm center to center distance जिसका distance रहेगा approximately 10 cm ठीक है तो इसकी quantity निकालना है आप हमें आप यहाँ पर windows कितनी है हमारी 4 windows है कितने बार लगेंगे अगर 10 cm center to center distance ले रहे हैं और इसकी जो वेड़त है वो कितनी 1 है तो यहाँ पर हमको कितनी लगेगी 10 लगेगी yes or no कितनी लगेगी 10 10 quantity आ गई और इनकी length कितनी होगी हमारी विड़ो की length किती है 1.5 meter कितना लग रहा है into 1.5 meter अब ना तो इसकी कुछ bit होगी ना इसकी कुछ height होगी तो यहाँ से हमार पास कितना रहा है 40 into 1.5 मतलब यहाँ पर आ रहा है हमार पास 60 meter क्या रहा है 60 meter और यह जो reinforcement डलता है यह reinforcement 16 mm का जो आता है वो approximately 1.58 kg पर मिटर होता है मतलब अगर आपके पास 1 मिटर है तो आपन उसको बोलेंगे कि उसका जो सरीय का बजन होगा वो होगा 1.58 kg यह general है तो यह कितना आएगा हमार पास 60 into 1.58 तो यहां से हमार पास यह dimension कितना निकल के आजाएगा 60 into 1.58 यह हमार पास आ रहा है 94.8 kg और उपर वाला कितना था 36 kg प्लस 94.8 तो यहां से हमार पास कितना आ रहा है प्लस 36 यहां पर हमार पास आ रहा है 130.8 kg या फिर 1.31 quintal तो यहां से हमार पास quantity कितनी आ रही है 1.31 quintal अब 1 kg का जो भी rate होगा 1 quintal का जो भी rate होगा आप उसको rate में multiply कर देंगे तो आपको पता चल जाएगा हमार पास overall quantity कितनी आ रही है ठीक है तो हम एक थोड़ा सा conclude कर लेते है आज हमने क्या सीखा आज हमने सीखा कि 10 cm की हमने lime concrete या cement concrete की layer डाली फिर उसके बाद हमने 3 cm का insulation डाला फिर उसके बाद हमने एक चोकट डिजाइन करी उस चोकट के बाद हमने उसमें fasteners लगाए वो fasteners लगाने के बाद हमने उसके अंदर windows के उपर जाली लगई तो I hope आपको ये video समझ माया होगा बट अगर आपको फिर भी कोई doubt आते तो आप हमें comment box के तुरू बता सकते so thank you thank you so much for listening me